उत्तर प्रदेश के जलालपुर थाना क्षेत्र के त्रिलोचन महादेव बाजार के पास बुधवार की रात करीब 10 बजे ट्रैक्टर और बोलेरो में हुई भयानक टक्कर में गुलाब राजभर उम्र 36 नामक एक मजदूर की मौत हो गई थी, जिस पर परिजनों ने आरोप लगाया था कि मृतक की ट्रैक्टर मालिक द्वारा हत्या की गई है और शव गायब कर दिया गया है, जिससे नाराज ग्रामीणों ने Jounpur वाराणसी राष्ट्रीय राजमार्ग पर जलालपुर चौराहे के पास जाम लगा दिया। मृतक का शव बरामद करने और दोषियों के विरुद्ध कार्रवाई की मांग को लेकर आक्रोशित सैकड़ों की भीड़ धरने पर बैठ गई। पुलिस ने समझाने का प्रयास किया तो भीड़ ने उग्र होकर ईंट पत्थर बरसाना शुरू कर दिया, जिस पर पुलिस ने लाठियां भांजकर भीड़ को खदेड़ दिया। बताया गया कि क्षेत्र के नहोरा गांव का निवासी मजदूर ट्रैक्टर पर ईंट लादने और उतारने का कार्य करता था। रात को ट्रैक्टर मालिक ने उसे घर से बुलवाया था और मजदूर के इनकार करने के बाद भी उसे ट्रैक्टर के साथ भेज दिया था। उसके बाद मजदूर का कहीं कुछ पता नहीं चल रहा। परिजन उसकी मौत को लेकर तरह तरह की आशंका व्यक्त कर रहे हैं। मृतक की पत्नी और दो बच्चों का रो रोकर बुरा हाल है।